आज पूरा देश कोरोना वायरस जैसी गंभीर महामारी से गुजर रहा है। आए दिन पूरे देश में लगातार मौतें हो रही हैं। कोरोना वायरस से मौतों का सिलसिला रुक नहीं रहा। सरकार व प्रशासन के द्वारा कोरोना वायरस जैसी महामारी से बचने के लिए कई नियम व गाइडलाइन जारी की गई है और हमें बराबर मास्क लगाए रखना है, दो गज की दूरी बनाए रखनी भी बेहद जरूरी है। ये सब बताया भी जा रहा है, तब जाकर हम इस गंभीर वायरस से बच सकते हैं। इस क्रम में सरकार और प्रशासन के द्वारा अनेकों कोरोना वायरस से बचने के लिए कई कार्यक्रम व गाइडलाइन भी जारी की गई, जिसका सभी को पालन करना है। सरकार व प्रशासन के द्वारा गाइडलाइन का पालन न करने वालों के खिलाफ महामारी एक्ट के अंतर्गत कानूनी कार्रवाई व जुर्माने का प्रावधान रखा गया है। ऐसे में एक ताजा मामला सामने आया है, जिसमें थाना कायमगंज के अंतर्गत कुआंखेड़ा चौकी के चौकी प्रभारी दीपक भाटिया व अन्य के द्वारा कोरोना वायरस के नियमों व गाइडलाइन की ऐसी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। बिना मास्क व बिना सामाजिक दूरी की गाइडलाइन की जमकर धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें दरोगा दीपक भाटी व अन्य कोरोना वायरस की गाइडलाइन की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। सवाल ये है कि क्या जनता के लिए ही सारी गाइडलाइन और नियम हैं? क्या जनता का ही बिना मास्क पर दस हजार का चालान काटा जाएगा? क्या जनता को ही सामाजिक दूरी बनानी है? इन दरोगा साहब के लिए कोई गाइडलाइन नहीं, कोई मास्क चालान नहीं, मगर क्या दरोगा दीपक भाटी पर जिला प्रशासन के द्वारा कार्रवाई की जाएगी या नहीं? क्या दरोगा साहब पर भी बिना मास्क होने पर दस हजार का चालान काटा जाएगा या नहीं? ये देखने वाली बात होगी।